Hi friends, I am Doctor Surekha Bhargava, एक अच्छी लीडर के रूप में जानी जाती हूँ। और अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम आपने इतना बड़ा नेटवर्क कैसे बनाया, आपके हर एक स्टेट में इतने बड़े बड़े Leaders कैसे हैं। और फ्रेंड्स, ये ही सवाल का जवाब देने के लिए आज का ये सेशन ला रहे हैं कि Leaders कैसे बनाए जाते हैं, Leaders कैसे लाए जाते हैं, क्या करें कि Leaders join हो। अगर इस सवाल का जवाब आपने सीख लिया और इस पे इम्प्लीमेंट कर लिया तो डेफिनेटली Network Marketing में बहुत बड़ी सफलता पा सकेंगे। तो फ्रेंड्स आइए कुछ एक फैक्ट्स, कुछ एक फिगर्स, कुछ एक ऐसी टिप्स ट्रिप्स जिसको कि आ, काम में लेकर के आप भी एक बहुत बड़ा सफल नेटवर्क बना सकें, उस पर हम बात करते हैं। सबसे पहले तो एक बात समझिए, leaders are everything. Network marketing में Leaders बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आपने सुना होगा we need leaders to follow you, not the followers. आपने Network Marketing में सुना होगा कि we build leaders and leaders build business. ये सब अपनी जगह सच है। ये भी बल्कि कहा जाता है कि Leaders बनाए नहीं जाते, Leaders ढूंढे जाते हैं। ये भी कहा जाता है कि लीडरशिप एक लाइफ टाइम प्रोसेस है, लाइफ टाइम जर्नी है। But at the same time ये भी तो सच है कि जिस चीज़ पर हम फोकस करते हैं वो हमें मिल जाता है। अगर सचमुच हम Leaders को ढूंढ लें तो बने बनाए Leaders हमें मिल जाएं तो क्या हम टाइम सेव नहीं कर पाएंगे? क्या हम अपनी सक्सेस को स्पीड अप नहीं कर पाएंगे? कर पाएंगे। तो फिर हम सबको सबसे पहला काम ये करना है कि लीडरशिप पर फोकस करना है। तो आइए चलते हैं कैसे किया जाए। सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि Leaders अट्रैक्ट Leaders. तो आपको सबसे पहले तो खुद को लीडर बनना है, एक ऐसा लीडर जो दूसरे Leaders को अट्रैक्ट कर सके। Be like a leader, think like a leader, talk like a leader, act like a leader. आपको हर तरीके से ना लीडर जैसा बिहेव करना है। अब इसके इसके लिए क्या किया जाए? आप देखिए कि इंडस्ट्री में Leaders कैसे बिहेव करते हैं, वो कैसे बात करते हैं, आपकी कंपनी में जो सक्सेसफुल लोग हैं वो कैसे व्यवहार करते हैं, उनके व्यवहार को ध्यान से देखिए, वो क्या करते हैं, वो क्या नहीं करते हैं, वो कैसे मुस्कुराते हैं, वो कैसे हैंडशेक करते हैं, वो कैसे चलते हैं, वो कैसे स्टेज पर चढ़ते हैं, वो कैसे माहौल बनाते हैं, वो कैसे दूसरों को एडिफाई करते हैं, वो कैसे बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो कैसे कैसे पॉजिटिव एटमॉस्फेयर बनाते हैं, वो कैसे एक डिसिप्लिन्ड होकर के एक शेड्यूल फॉलो करते हैं, कैसे आपकी कंपनी का कोर फॉलो करते हैं। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप वो पर्सनल ग्रोथ पर फोकस करें। मान के चलिए Leaders आम लोगों को ज्वाइन नहीं करते हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आप Leaders join कराएं तो सबसे पहले आपको लीडर बनना होगा। और मैं लीडर बनने का मतलब आपकी कंपनी के लेवल की बात नहीं कर रही हूँ, मैं ये नहीं कह रही हूँ आपको इस लेवल पे जाना होगा, आपको इतना पैसा कमाना होगा। लीडर कोई एक पोजीशन नहीं है, लीडर कोई एक लेवल नहीं है। लीडरशिप जो है वो वो आपका पर्सोना है, वो आपका ओरा है, वो how you carry yourself like a leader. मैं उस लीडर बनने की बात कर रही हूँ जो कि मुश्किल नहीं है।
आपको उन्हीं की तरह जो आपकी कंपनी के सक्सेसफुल लीडर्स जैसा बिहेव करते हैं, अच्छे ग्रोइंग सक्सेसफुल लीडर, आपको उनसे सीखना है। या ज़रूरी नहीं है आपकी कंपनी, आप इंडस्ट्री के मेंटोर उठा सकते हो, या बल्कि आप किसी भी, आप वर्ल्ड वाइड किसी भी लीडर को अपना मेंटोर बना करके उनको फॉलो कर सकते हो। कोई एक रोल मॉडल बना लो कि मुझे इनके जैसा बनना है, और फिर उनके जैसा बनने के लिए उनको ध्यान से ऑब्जर्व करो कि वो क्या कर रहे हैं, एंड then आप भी वो ही करो। पर्सनल ग्रोथ पर फोकस कर लो, बोलना सीखना है, बात करनी सीखनी है, वो वो मैग्नेट बनना है, लीडर मैग्नेट बनना है, जिसको देख करके, देखिए आम व्यक्ति बहुत मिलेंगे पर लीडर भी मिलेंगे, और जब आप लीडर होगे ना, उस लीडर को लीडर की वो वेवलेंथ मैच करेगी। इसको हम कहते हैं पिक्सल मैच कराना। जैसे होता है ना कि सबका अपना अपना हर कैमरे का अलग पिक्सल होता है, हर एक कैमरा जो है वो अलग नज़र से चीज़ों को देख पाता है। ऐसे जो लीडर्स होते हैं ना, उनके पिक्सल मैच करते हैं। पर आपका किसी लीडर से जब मुलाकात हो, जब भी आप किसी लीडर को देखो या लीडर और आप मिलो, तब वो पिक्सल मैच करने के लिए आपको अपनी पिक्सल इंप्रूव करनी है, यानी कि आपको वो लीडर मैग्नेट बनना है कि जब आपको लीडर दिखे तो वो तुरंत वो रेपो बिल्ड हो, वो वो कुछ कुछ क्लिक हो, और फिर आगे आप लोग फ्यूचर में मिलकर के आगे काम कर सकें। तो आपको इन्वेस्ट करना है टाइम लीडर्स के साथ, चाहे पर्सनली मिल करके, चाहे इवेंट्स में उनको देख करके, चाहे उनकी यूट्यूब वीडियोस के थ्रू, चाहे उनकी बुक्स के थ्रू। आपको अपने जो भी टाइम आप Network Marketing को दे रहे हैं उसका एक सर्टेन टाइम आपको जिन लीडर्स को आप फॉलो कर रहे हो, जिनको आप रोल मॉडल मान रहे हो, उनमें इन्वेस्ट करना है आपको टाइम, उनके साथ रहना है, किसी न किसी रूप में उनको सुनना है, उनको समझना है, उनको, इसको अगर मैं सही शब्द बोलूँ ना तो आत्मसात करना है। जब आप उन्हें आत्मसात करने लगोगे, जब वो आप में सिंक इन होने लगेंगे ना, आप उनके जैसा बनने लगोगे ना, तो डेफिनेटली आपका काम, that's the shortest cut actually I know कि कैसे लीडर बने भैया, किसी ना किसी को रोल मॉडल बना लो और फिर उसके जैसा ही व्यवहार करने लगो, उसके जैसा ही सोचने लगो, उसको अपने में और अपने आप को उनमें देखने लगो, तो definitely that will be the easiest way to be like a leader. तो सबसे पहले आपको जो करना है वो ये कि आपको लीडर की तरह बिहेव करना है, लीडर बनना है। Then comes कि आपको प्रिपेयर करना है अपॉर्चुनिटी के लिए। आप अभी इस बिजनेस में आए, मान लीजिए आपने आज ही ज्वाइन किया है और आपने फैसला किया कि हाँ जी आप लीडर्स को ज्वाइन कराएंगे, तो you have to prepare well for the opportunity. जिस दिन कोई लीडर आपको मिलेगा उस दिन आप प्रेजेंटेशन याद करने की सोचेंगे तो नहीं होगा, उस दिन आप अपने प्रोडक्ट के बारे में बात करने का सोचेंगे तो नहीं होगा, या उस समय आप पावर ड्रेसिंग के बारे में सोचेंगे तो नहीं होगा। आपको लोग मिलेंगे, आप जिस चीज़ पर आप फोकस करोगे ना वो आपके साथ होगा, पर उसके लिए प्रिपेयर आपको अभी करना पड़ेगा। तो prepare like a leader, prepare for the opportunity. और उसमें सबसे पहले ये आता है कि लोग बेटर रिस्पॉन्ड करते हैं उन लोगों को जिन्हें पता होता है कि उन्हें क्या चाहिए और उन्हें जाना कहाँ है। तो सबसे पहले अगर आपको अपॉर्चुनिटी के लिए प्रिपेयर होना है तो you should be knowing your goals, your dreams. आप अपने ड्रीम्स, अपने गोल्स के बारे में बहुत क्लियर होने चाहिए। आप अपना विजन बोर्ड बनाओ, अपने ड्रीम्स डिसाइड करो, short term, long term and you know Larger than life dreams decide करो, फिर उस पर बहुत क्लैरिटी लाओ, उनको विजुअलाइज करने लगो, उनको वर्बलाइज करने लगो। तो ये आपको बहुत बड़ा बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी ये देगा जब कोई व्यक्ति आपके सामने आएगा। तो then comes की look powerful, own the system. आपको पावरफुल दिखना है। कोई भी लीडर किसी कमजोर व्यक्ति को ज्वाइन नहीं करता है। आप नेगेटिव बातचीत करते हो, आप किरकिर करते हो, आप कंफ्यूज से दिखते हो, आप फिकल होते हो, आज कर रहे हो कल नहीं कर रहे हो। तो कोई भी जो लीडर आपको फॉलो कर रहा होगा, आपको देख रहा होगा, आप आपके बारे में जान समझ रहा होगा ना, आप उसको वीक नजर आओगे। वीक लोगों को स्ट्रांग लोग ज्वाइन नहीं करते हैं। तो आपको पावरफुल दिखना है, और पावरफुल दिखने के लिए मैं मसल बनाने के लिए या सिक्स पैक ऐप बनाने के लिए नहीं कह रही हूँ। हमारे बिजनेस में वही पावरफुल दिखता है जो बड़े बड़े सपनों पर बातचीत करता है और छोटे छोटे एक्शंस लगातार करता है, अपने सिस्टम को फॉलो करता है। तो आपको भी वही करना है, बड़ा बोलो, बड़ा सोचो और छोटे छोटे एक्शन लगातार करो, सिस्टम में प्लग इन होकर के करो। आप में ना वो एक एक सिनर्जी आने लगेगी आपकी, है ना, जो आप बोल रहे हो, जो आप कर रहे हो, उसके बीच सिनर्जी आ जाएगी। आप कुछ ऐसी ऐसी एक ओरा बना पाओगे अपने चारों ओर कि Leaders आपको देख करके अट्रैक्ट होने लगेंगे, आप लीडर मैग्नेट बन पाओगे। Then comes की एक डेडिकेटेड टीम प्लेयर बनो। जो भी आपकी टीम है, आप उस टीम के डेडिकेटेड टीम प्लेयर होने चाहिए और जो भी उस टीम का मिशन है वो आप ओन करो। आपने मान लीजिए अभी ज्वाइन किया है और आपको पता है भैया मेरी गाड़ी तो अगले साल आएगी, पर आपकी टीम का मिशन है कि भैया इस साल सौ गाड़ियां देनी है, तो आपका भी टीम का आपका भी मिशन होना चाहिए कि भैया इस साल सौ गाड़ी लानी है। फिर जब आप इस जैसे आप उस मिशन को ओन करोगे, उसके बाद जो भी आप बोलोगे ना किसी से, उस बात की बात ही अलग होगी। और जब भी आप किसी बड़े मिशन को ओन करके बात करोगे तो बहुत सारी पावर है जो आप पे बिस्टोड होंगी। तो जरूरी हो गया आपके लिए कि अगर आप Leaders join कराना चाहते हो तो आप बड़ी मिशन का बड़ी मिशन का छोटा पार्ट नहीं बनो, बड़े मिशन का बड़ा पार्ट बनो। जैसे ही आप उस मिशन को ओन करोगे, डेफिनेटली आप एक डिफरेंट पर्सन बन चुके होगे। Then comes की लर्न the basics. आप Leaders को ज्वाइन कराने के लिए हमेशा किसी और अपलाइन के ऊपर डिपेंड करके नहीं करा सकते काम। करा सकते हो एक दो लीडर शुरू में, बिगनिंग में, बट अगर आप चाहते हो कि ये स्पीड अप हो जाए तो डेफिनेटली आपको अर्लीएस्ट आपकी कंपनी का जो अपॉर्चुनिटी प्रेजेंटेशन है उसमें थॉरो हो जाना है, आपकी कंपनी के बीस पच्चीस प्रोडक्ट में थॉरो हो जाना है, या जो भी कह दो कि हाँ लिस्ट कैसे बनाई जाती है या एन सी ओ कैसे किया जाता है या ऑब्जेक्शन हैंडलिंग कैसे की जाती है, जो भी आपकी कंपनी का बेसिक प्रेजेंटेशन होता है ना, वो तो आपने आज ज्वाइन किया है। मैं सबको सजेस्ट करती हूँ कि भैया महीना नहीं लगना चाहिए, बेसिक्स में आपका थॉरो हो जाना बहुत जरूरी है क्योंकि आपको प्रिपेयर रहना है। देखिए एक बात को समझिए, सफलता उतनी मिलती है जिसके लिए हम तैयार हैं, और सचमुच अगर आप बड़ी सफलता चाहते हो, आप बड़े Leaders को ज्वाइन कराना चाहते हो, तो आपको अपनी सफलता के लिए तैयार होना पड़ेगा। Definitely that you have to do. Then comes की हैप्पी रहिए, जो भी कर रहे हैं ना वो हैप्पीली कीजिए। Leaders पसंद नहीं करते अनहैप्पी लोगों को ज्वाइन करना। अगर आप कुछ भी कर रहे हो, ज़्यादा से ज़्यादा भी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, पर खुश नहीं हो अपने आप से, और आपके चेहरे पर झलक रहा है, आपकी बातों में झलक रहा है, आपके व्यवहार में बस बहुत बहुत ज़्यादा थकान झलक रही है, लीडर आपको ज्वाइन नहीं करेंगे। तो जो भी आप कर रहे हो उसको हैप्पीली करेंगे तो थकेंगे नहीं, और हैप्पीली करेंगे तो एक पॉजिटिविटी आप थ्रो कर पाएंगे ओरा में, और वो डेफिनेटली Leaders को बनाने में हेल्प करेगी। Then comes edify करना सीखिए, अप्रिशिएट करना सीखिए। बिलीव मी, मेरी सक्सेस का एक बहुत बड़ा सीक्रेट है। कल ही निशांत और मेरी बात हो रही थी, मैं किसी एक डाउनलाइन की बहुत वो कुछ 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 गलतियां कर रहे थे, तो मैं कमियां दिखा रही थी, ये आजकल ऐसा कर रहे हैं, ये आजकल ऐसा कर रहे हैं, ये आजकल ऐसा कर रहे हैं, ये आजकल ऐसा कर रहे हैं। And then then I made a call. मैंने कॉल किया और कॉल करते मैंने उस व्यक्ति को चार पांच उसकी तारीफ करी, आपका ये बहुत अच्छा है, that's fantastic, that's good, that's good, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हो, अच्छा कर रहे हो, बस ये इन एक दो चीज़ों का ध्यान रख लो तो आपके लिए बेटर रहेगा। जब मैंने फ़ोन रखा तो निशांत सर, मम्मा आप बात कर रहे थे तो दस कमियां उस व्यक्ति के बारे में बता रहे थे, और जब आपने फ़ोन किया तो दस ही आपने उसकी तारीफ करी। That's an art, ये एक आर्ट है। आप जेन्युइनली, मैं झूठी तारीफ करने की नहीं बात कर रही, पर जेन्युइनली मुझे एक आज तक ज़िंदगी में कोई व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जिसके पास दस प्लस पॉइंट नहीं हो। हर किसी में होता है, हमें वो वाले लेंस ऑन कर लेने हैं, हमें वो रडार वो अपना खड़ा कर लेना है कि भैया इस व्यक्ति की जो खासियत है वो खासियत पे हम बात करना सीखें, वो खासियतों को हम समझना सीखें, आइडेंटिफाई करना सीखें। और जब आप अप्रिशिएट करते हो, आप एडिफाई करते हो, तो जो लीडर टाइप लोग होते हैं ना, कुछ भी कहो, जो लीडर है ना, उनमें थोड़ी सी ना वो एक एटीट्यूड होता है, एक टशन होता है। और जब उस टशन को, उस एटीट्यूड को आप ना एक्नॉलेज करते हो और जब आप उस पर उसको अप्रिशिएट करते हो तो डेफिनेटली वो आपको पसंद करते हैं, आपका काम आसान हो जाता है। Then comes की learn to sell yourself and your company and your industry and your opportunity. बेचना सीखो अपने आप को। कोई बाद में कंपनी को ज्वाइन करेगा, पहले वो आपको ज्वाइन करेगा। तो आपको अगर आप किसी भी लीडर को ज्वाइन कराना चाहते हो तो अपने आप को बेचना सीखो कि कोई आपके साथ आएगा तो आप क्या कर सकते हो। आप फर्म रहोगे, आप आपकी इंटीग्रिटी रहेगी, आप ऑनेस्टी के साथ, आप हार्ड वर्क हार्ड वर्किंग हो, आप सर्विस ओरिएंटेड हो। आपको वो पहले वो चीज़ें अपने में लानी है कि हाँ कोई भी मेरे को लीडर मिलेगा, मैं ऑल आउट जाऊंगा उसकी सक्सेस को क्रिएट करने के लिए। Then sell yourself. ये सेम बात आती है अपनी कंपनी के यू एस पीज को समझो, जो यूनिक सेलिंग पॉइंट्स आपकी कंपनी के, आपकी कंपनी क्यों बेहतर है वर्ल्ड में जितनी भी दूसरी अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है उनसे। यहाँ पे टाइम फ्रीडम है, या यहाँ पे फॉरेन ट्रिप्स है, या यहाँ पे लाइफस्टाइल है, यहाँ पे जो भी आपकी कंपनी का जो भी फीचर है, जो भी बेनिफिट है, उस पर आप बिल्कुल थॉरो होने चाहिए। एंड then comes की इंडस्ट्री के बारे में तो आप जैसे मैं कहती हूँ झक्की होने चाहिए। दो शब्द हैं जो मैं बताती हूँ जो इस बिजनेस में बहुत काम में आते हैं। एक होता है जुझारू होना और एक होना झक्की होना। जुझारू होना एक अच्छा शब्द है, पर फिर भी मैं इसको इतना पसंद नहीं करती। उसमें ना जुझारू में जैसे हल्का सा नेगेटिविटी आती है कि भैया फाइटर है जी, जुझारू है, बस जूझे जा रहा है। झक्की मीन्स खुशी खुशी जूझे जा रहा है, तो हमें वो ना जुझारू नहीं बनना है, हमें झक्की बनना है कि मतलब हमें तो, हमारी तो रगों में नेटवर्क मार्केटिंग दौड़ने लगा है और इससे अच्छा कुछ है ही नहीं। वो वाली फीलिंग क्रिएट करनी है। मैं नाटक नहीं कर सकते आप इन फीलिंग्स को लेकर के, आप खाली डायलॉग्स याद नहीं कर सकते, आपको सचमुच इस इंडस्ट्री की ताकत को समझना है और उसके बाद अपनी नींदें उड़ानी है। और जब आपकी नींदें उड़ चुकी होंगी फिर आप वो जो झक्की जैसी बात करते हो ना, लीडर्स उस झक को पहचानते हैं। तो आप वो अपने आप में झक पैदा करो। अगर झक अभी पैदा नहीं हुई है तो मेरे यूट्यूब सेशंस देखो या किसी के भी यूट्यूब सेशन सक्सेसफुल लोगों के देखो या कुछ भी करो, अपने अपलाइन के पास जाकर के बैठो, इवेंट्स में जाओ, what ever it takes, पर ये झक तो लानी होगी, ये झक्की तो बनना होगा। झक्की लोग अच्छे लीडर्स आइडेंटिफाई कर पाते हैं और उनकी ज्वाइनिंग करा पाते हैं। तो प्रिपेयर कीजिए अपॉर्चुनिटी के लिए, अपने आप को प्रिपेयर कीजिए, एक नेटवर्क मार्केटिंग प्रोफेशनल बनिए। मैं क्यों अपने हर सेशन में इस बात को कहती हूँ मैं नेटवर्क मार्केटिंग प्रोफेशनल बनाने के बिजनेस में हूँ? मैं क्यों कहती हूँ नेटवर्क मार्केटिंग प्रोफेशनल बनाने के बिजनेस में हूँ? क्योंकि जब आप नेटवर्क मार्केटिंग प्रोफेशनल बनेंगे ना, फिर आपके लिए लीडर्स को ज्वाइन कराना आसान हो जाएगा। एंड अभी मैं आगे बताने वाली हूँ कैसे ये फन है, कैसे ये चैलेंजिंग है, कैसे ये रिवॉर्डिंग है फ्रेंड्स। बट बिलीव मी, आपने लीडर्स ज्वाइन कराने सीख लिए, आपकी लाइफ तो सेट है, आपकी कई पीढ़ियों की लाइफ डेफिनेटली सेट हो जाने वाली है। आइए आगे चलते हैं। अब बात आती है कि लीडर्स को आइडेंटिफाई कैसे करें। ज्वाइन तो बाद में होंगे, पहले आइडेंटिफाई करना होगा। और नेटवर्क मार्केटिंग लीडर्स की ना डेफिनेशन थोड़ी अलग है। तो जब आप लीडर्स बनाने का आपने फैसला कर लिया तो अब वो ना मैं एक डिफरेंट कैमरा आपको दे रही हूँ, मैं एक डिफरेंट लेंस अब आपको देने जा रही हूँ। उस लेंस को लगा करके लोगों को देखना शुरू कीजिएगा। अगर आपने ये लेंस लगा लिया, सक्सेसफुली लगा लिया, तो आपको वही लोग जो आज कुछ नहीं नजर आ रहे थे, जिसमें कोई खास चीज नजर नहीं आ रही थी, जो आपको लीडर जैसे नहीं लग रहे थे, अब वो आपको लीडर जैसे लगने लगेंगे। तो क्या है नेटवर्क मार्केटिंग का लीडर, उसको अगेन एक सिनर्जी में मैं आपके लिए लाई हूँ, L E A D E R S. Leaders की स्पेलिंग के नाम से ही, जिससे आप याद रख सकें, मैं आपको बताती हूँ कि लीडर कैसे आइडेंटिफाई करना है। पहले एल से आता है लविंग एंड केयरिंग। अगर आप अपने अड़ोस पड़ोस में, अपने फ्रेंड सर्कल में, अपनी बिल्डिंग में, अपनी सोसाइटी में कोई भी व्यक्ति ऐसा देखते हैं ना जो लविंग है, केयरिंग है, हमें मिल जाते हैं। अब जैसे अभी कोरोना काल चल रहा है, कुछ लोग होते हैं जो इनिशिएटिव लेते हैं, लाओ जी चलो सब जनों के घर से चार चार परांठे बना करके आ जाएं और ऐसा कर दिया जाए, उसका कर दिया जाए। आपको लविंग एंड केयरिंग लोग ना आपकी बातों में अलग से झलक जाएंगे। आपकी बिल्डिंग में, आपकी सोसाइटी में मंदिर का उद्घाटन होगा ना, तो भी वो कुछ ना कुछ अपने व्यवहार से ऐसा जताएंगे कि वो लविंग एंड केयरिंग है। And believe me, network marketing leadership की डेफिनेशन में लविंग एंड केयरिंग होना बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्योंकि जो लविंग नहीं है, जो अपने परिवार को प्यार नहीं करता, जो अपने पड़ोसियों से प्यार नहीं करता, जो अपनी सोसाइटी से प्यार नहीं करता, वो जो इन लोगों के में रह रहा है, जिन लोगों के बीच में, उनको प्यार नहीं करता, तो वो क्या दूसरों को प्यार करेगा या क्या वो अपने सपनों को प्यार करेगा। तो जब भी अगर आपको कोई भी दिखे ऐसा जो लविंग है, केयरिंग है, आ, किसी को कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो लाओ चलो मेरे पास ये दवाई है, मैं ये दवाई ले आता हूँ, मैं ये कर लेता हूँ। आपको लविंग एंड केयरिंग सिर्फ वो लेंस लगा करके रखो, लविंग एंड केयरिंग लोगों पे आप पॉज होना सीखो, वो आपके लिए बहुत अच्छे लीडर के रूप में आपके नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस में आगे जाकर के प्रूव होंगे। Then comes ई से आता है एंथुजियास्टिक पीपल। आप कुछ भी करते हैं, कोई भी पार्टी होती है, कोई भी गेट टुगेदर होती है, चाहे सुबह आप लाफिंग क्लब जहां आपके नीचे चलता है, जहां योगा चल रहा होता है, या पार्क में लोग वॉक कर रहे होते हैं, एंथुजियाज्म एंथुजियाज्म ना छुप नहीं पाता है। जो भी एंथुजियास्टिक लोग हैं वो हर जगह अपना उत्साह दिखाएंगे ही। तो जब भी आप कहीं भी हो और कोई भी उत्साही व्यक्ति आपको मिलता है तो आपको पता होना चाहिए कि आपको इस पर पॉज करना है। You have to identify leader. Join कराने से पहले उन्हें आइडेंटिफाई तो करना है, तो आपको एंथुजियास्टिक लोगों पर भी नजर टिकानी है। Then ऐसे आता है एक्शन ओरिएंटेड पीपल। आप जहां भी आपकी लाइफ में, आपके रिलेटिव्स में, आपके फ्रेंड्स में आप देखेंगे जो एक्शन ओरिएंटेड लोग हैं, अगर कोई शादी हो रही है ना, वो हलवाई के पास खड़े नजर आएंगे, वो कुछ ना कुछ करते नजर आएंगे। आपकी सोसाइटी में चार दिन है ना अगर डीजे चल गया, अगर चार दिन मान लीजिए कोई जनरेटर चल गया, तो तुरंत एक मेल डालेंगे वो कि भैया क्यों डीजे आजकल ज़्यादा क्यों चल रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, या आपके जो व्हाट्सएप ग्रुप है उस पर कुछ ना कुछ जो एक्शन ओरिएंटेड लोग हैं ना वो एक्शन करेंगे। देखिए, गलत को गलत देख के गलत कहना तो बहुतों को आता है, पर उसके खिलाफ कोई एक एक्शन लेना ना वो किसी किसी को आता है। तो जो चाहे किसी अच्छी चीज़ के लिए एक्शन ले रहा है, पॉजिटिव चीज़ के लिए एक्शन ले रहा है, चाहे कोई किसी नेगेटिव चीज़ के लिए एक्शन ले रहा है, पर अगर किसी ने भी वो एक्शन लिया ना जो बाकियों ने नहीं लिया, तो आपको पता होना चाहिए कि भैया ये एक्शन ओरिएंटेड पर्सन है, मैं इसको डेफिनेटली है ना, ये मेरा लीडर हो सकता है। तो आपको अपने वही पॉज करना है और अपने सेंसेस जो हैं वो ऑन उस व्यक्ति के लिए कर लेने हैं। Then D से आता है ड्रीमर्स। अब आप अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में, जो भी आपकी प्रोस्पेक्टिंग लिस्ट है उसमें सबसे पहले देखिए कि कौन कौन स्टाइलिश है, कौन कौन है जिसकी अर्निंग तो हमें पता है कि भैया इतनी है, पर उससे थोड़ा सा ज़्यादा स्टाइल से रहना पसंद करता है, अपनी गाड़ी, अपनी मोटर बाइक, अपनी शर्ट, क्या ब्रांड पहनता है, मतलब थोड़ा सा नज़र डालोगे ना तो आपको अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, वही जो आपने प्रोस्पेक्ट की लिस्ट बनाई है ना उसमें ड्रीमर समझ में आ जाएगा। ड्रीमर्स हमेशा जितना आज उनके पास होता है ना उससे अपने आप को स्ट्रेच करके थोड़ा बेटर लाइफ लीड कर रहे होते हैं, वो प्रोजेक्ट तो एटलीस्ट ये कर ही रहे होते हैं। तो आपके लिए स्टाइलिश देखना होता है लोगों को, शौकीन जो लोग हों, शौकीन है कि भैया चलो माता की चौकी भी करेंगे ना तो जरा स्टाइल से करेंगे, वो किसी मंडली को बुलाएंगे, भले ही महंगी मंडली बुलाई, भले ही सस्ती मंडली बुलाई, पर एक मंडली बुलाई और स्टाइल से किया। और ये स्टाइलिश लोग ना आपको लाइफ के हर एक कैडर में मिल जाएंगे, आपको लोअर मिडिल क्लास में भी मिल जाएंगे, लोअर क्लास में भी स्टाइलिश लोग होते हैं। और मैं कहती हूँ अगर कोई लोअर क्लास का भी कोई स्टाइलिश बंदा है ना तो वो आपका अच्छा लीडर प्रूव होगा। आपको शौकीन और स्टाइलिश लोग ढूंढने हैं, ड्रीमर लोग आपको देखने हैं और उन पर बॉस करना है। Then comes ई से आता है एक्सप्रेसिव लोग, जो बात करते हैं, जो अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, चाहे उनको किसी चीज़ पे अच्छा लगता है तो भी एक्सप्रेस करते हैं, बुरा लगता है तो भी एक्सप्रेस करते हैं। बिलीव मी, मेरी बिल्डिंग में जो जना सबसे ज़्यादा लड़ता था ना, हर चीज़ पे ऑब्जेक्शन करते थे, हर चीज़ पर ऑब्जेक्शन करते थे, मैंने सबसे पहले उन्हीं की ज्वाइनिंग कराई।
क्यों? He is expressive, वो एक्सप्रेस करना जानते हैं। आज एंगर एक्सप्रेस कर रहे हैं, आज कुछ नेगेटिव बात एक्सप्रेस कर रहे हैं, अगर मैंने उनको ये बिजनेस समझा दिया तो वो ये बिजनेस भी एक्सप्रेस करेंगे। तो जब भी आपको कोई एक्सप्रेसिव पर्सन मिलता है जो अपने दिल की कोई भी बात कह सके, आपको पता होना चाहिए ये आपके नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस में अच्छे लीडर प्रूव होंगे। Then comes are से आता है रिसेप्टिव लोग, जो सीखते हैं, जो सीखना पसंद करते हैं, जो सुनते हैं, जिनकी ग्रास्पिंग पावर अच्छी है, जो बदलने को तैयार हैं। और जब आप अपनी प्रोस्पेक्ट लिस्ट में देखोगे तो आपको रिसेप्टिव भी, सिर्फ आपको फोकस करना है, ऐसे लोग हमारे आसपास बिखरे पड़े हैं, तो रिसेप्टिव लोग भी अच्छा लीडरशिप मटेरियल बन सकते हैं। एंड then S से आता है सर्विस ओरिएंटेड पीपल। आपके व्हाट्सएप ग्रुप में किसी ने डाला कि भैया ये डॉग है जो कि गोद लिया जा सकता है, कोई इस डॉग को लेना चाहता है क्या, वो आपका लीडर बन सकता है। कोई भी कहीं भी किसी भी तरीके की सर्विस देना खुशी खुशी पसंद करते हैं ना, ऐसे लोगों पे नजर रखो। बिल्डिंग में, सोसाइटीज में, आप हर जगह देखेंगे कोई ना कोई होगा जो सर्विस कर रहा होगा, कोई ना कोई होगा जो इनिशिएटिव ले रहा होगा, कोई ना कोई होगा जो कुछ लोगों को जोड़ करके मिला करके किसी ना किसी कॉमन मिशन के लिए काम कराने के लिए लोगों को आगे बढ़ा रहा होगा। और इसमें सर्विस ओरिएंटेड जो लोग होते हैं वो बहुत बड़ा नेटवर्क मार्केटिंग लीडर मटीरियल बनते हैं। तो ये L E A D E R S के थ्रू आप Leaders को आइडेंटिफाई कीजिए। देखिए दो तरीके के Leaders होते हैं, एक जो कि ऑलरेडी नेटवर्क मार्केटिंग कर रहे हैं, नेटवर्क मार्केटिंग Leaders एक है ना, डेफिनेटली एक कॉम कह दो हमारी है। एक है जो कि अभी जिन्होंने नेटवर्क मार्केटिंग भले ही शुरू नहीं किया है बट वो बहुत अच्छे लीडर अपनी अपनी लाइफ में है, और अगर आप उन्हें अपनी बिजनेस में लाते हैं, आप उन्हें ज्वाइन कराते हैं, तो वो बहुत बड़ी सक्सेस का आपका कारण बनेंगे। तो आइए आगे चलते हैं कि अब क्या करना है। अब आपको डेफिनेटली कहते हैं a leader is a dealer in hope. वो होप में डील करता है, वो आशा में डील करता है। अब आपका फोकस आपने बना लिया, आपको Leaders join करा रहे हैं, but at the same time अब आपको करना क्या है, एग्रेसिव होइए प्रोस्पेक्टिंग में। अगेन वो रूल तो हमेशा ही काम करता है कि अगर आप खाली दो लोगों से बात करेंगे तो उन दो में से कितने लोगों का लीडर होने का चांस है, या दो ही लोगों से बात करेंगे तो कितने लोगों को आइडेंटिफाई कर पाएंगे आप, ये जो मैंने सिखाया है कि कैसे आइडेंटिफाई करो। तो प्रोस्पेक्टिंग हैवी कर दीजिए, कुछ ज़्यादा लोगों से मिलिए। जब ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं तो टूल्स यूज़ कीजिए, थर्ड पार्टी अप्रोच काम में लीजिए, और जितनी ज़्यादा सक्सेस स्टोरीज पे बात कर सकते हो या दिखा सकते हैं टूल्स के थ्रू, उतनी ज़्यादा सक्सेस स्टोरी यूज़ कीजिए। इवेंट्स में बुलाइए आपके जितने भी प्रोस्पेक्ट हैं। मैं आपको बताऊं, अगर इस पूरे मेरे सेशन को एक साइड रख दो और बोलो मैडम दो मिनट में बताओ कि Leaders कैसे ज्वाइन कराएं, जितने भी आपके प्रोस्पेक्ट्स हैं ना उनको इवेंट्स में लेकर के आइए। जितने भी, कोई आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कोई बात नहीं, जो भी जिस किसी की भी लिस्ट आपने बना ली उनको चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन किसी भी तरीके से इवेंट्स में ले आइए। तो Leaders की ज्वाइनिंग इवेंट्स में ज़्यादा आसान होती है, वहाँ बंदा ज्वाइन ही नहीं करता, वो सीधे एक लीडर बन करके उभरता है। तो आपको डेफिनेटली प्रोस्पेक्टिंग करनी है, टूल्स को काम में लेकर के, इवेंट्स को काम में लेकर के। Then come कि आप अपने प्रोस्पेक्ट टाइप, जो आपका प्रोस्पेक्ट है उसकी टाइप को अंडरस्टैंड कीजिए, अंडरस्टैंड your prospect type.
अगर वो खाली एक प्रिफर्ड कस्टमर बनना चाहता है, कोई व्यक्ति आपका प्रोस्पेक्ट है वो प्रिफर्ड कस्टमर बनना चाहता है तो सर्विस दीजिए। कोई लॉयल कस्टमर बनना चाहता है तो डेफिनेटली उनकी ज्वाइनिंग कराइए, उनको लॉयल्टी, उनको कंसिस्टेंसी, उनको समझाइए कि भैया लगातार प्रोडक्ट खरीदने के ये फायदे होते हैं। कुछ लोग सिर्फ रिटेलर बनना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं, तो उनको प्रोडक्ट नॉलेज दीजिए, उनको ट्रेनिंग्स दीजिए। कुछ लोग होते हैं जो कैजुअली करना चाहते हैं कि चलो थोड़ा बहुत पैसा आ जाए तो ठीक है, उनको उस हिसाब से उतना टाइम दीजिए। इस फनल को, इस कीप होता है ना, उस कीप में फिल्टर लगाते जाइए कि लोग जो प्रिफर्ड कस्टमर बन रहे हैं या जो लॉयल कस्टमर बनना चाहते हैं या जो रिटेलर बनना चाहते हैं या जो कैजुअल है, वो छटते जाए और कीप में उस फनल में ऊपर ऊपर आपके पास आ जाए कि भैया ये लीडर हैं, ये बड़ा चाहते हैं, ये एम्बिशियस लोग हैं, ये बड़ा पैसा कमाना चाहते हैं, ये ड्रीमर हैं, ये सर्विस देना चाहते हैं। तो आपको जो फनल है उस फनल में अपने प्रोस्पेक्ट को उनकी टाइप के हिसाब से डालिए। हम सबको सेम टाइम नहीं देते। जो लीडर हैं, जो लीडर बनना चाहते हैं या जो जिनमें लीडरशिप क्वालिटी है, हम डेफिनेटली उन पे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करते हैं। तो आपको अपने लीडर को आइडेंटिफाई करना है, उसकी टाइप को आइडेंटिफाई करना है। फिर जब एक बार लीडर पता चल गया कि हाँ ये इसमें लीडरशिप क्वालिटी है, फिर उनको ज़्यादा फॉलो अप करना है। कहते हैं गो that extra mile, उनके लिए एक माइल एक्स्ट्रा जाइए, उनको फॉलो अप भी एक्स्ट्रा करना है। किसी लीडर को आइडेंटिफाई किया, वो आपके घर से दूर भी है तो कोई बात नहीं, आपको ज़्यादा भी जाना पड़े, आपको ज़रा एक घंटा डेढ़ घंटा ज़्यादा ट्रैवल करना पड़े या आउट ऑफ स्टेशन भी किसी लीडर के लिए जाना पड़े तो डजेंट मैटर। किसी की ज़्यादा ना सुननी पड़े, किसी के ज़्यादा सवाल कर के जवाब देने पड़े, डजेंट मैटर। आपको जब एक बार लीडर समझ में आ जाए तो उसके साथ आपको एक माइल एक्स्ट्रा जाना है। Then comes be comfortable with uncomfortable people. ये मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस बताता है। जितने भी बड़े लीडर मैंने ज्वाइन कराया ना, सबने शुरू में मुझे कंफर्ट अनकंफर्टेबल किया था। मैं मीटिंग करती थी, वो सबसे ज़्यादा सवाल पूछते थे, वो सबसे ज़्यादा टोका टाकी करते थे। उन्होंने पूरी कोशिश करी मेरे को कि किसी भी तरह बस मैं डाउन हो जाऊं, पर जब मैं फर्म रही और मैं बिल्कुल, है ना, कहते हैं ना, कमिटमेंट और कन्विक्शन के साथ अपना प्रेजेंटेशन करती रही, उन लोगों के सवालों के जवाब सही या गलत जैसे भी देती रही ना, then finally they join. और फिर जिन्होंने मुझे अनकंफर्टेबल किया था ना, जो मुझे अनकंफर्टेबल कर सकता है वो दुनिया को भी कुछ भी कर सकता है। तो जब कोई होता क्या है, जब कोई हमें लीडर टाइप मिलता है, वो थोड़ा हमें अनकंफर्टेबल करता है तो हम उससे दूर हो जाते हैं और उससे कन्नी काटने लगते हैं या उस पर कम टाइम देने लगते हैं। उल्टा करना है, जब कोई आपको अनकंफर्टेबल करे तो आप उसके साथ कंफर्टेबल हो, क्योंकि वो फ्यूचर में आपका बहुत बड़ा लीडर बनने वाला है। थोड़ी सी ईगो हो सकती है या थोड़े से ज़्यादा क्वेश्चंस हो सकते हैं या वो ज़्यादा नॉलेज चाहते हो सकते हैं या उनके ज़्यादा ऑब्जेक्शंस हो सकते हैं या और वॉट एवर, वो आपसे ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, जिस भी कारण से वो आपसे ज़्यादा टाइम एक्सपेक्ट करते हैं, जिस भी कारण से कोई व्यक्ति आपको ज़्यादा अनकंफर्टेबल कर रहा है ना, आप अगर उनको थोड़ा पचने लगोगे तो आपकी टीम में ज़्यादा अच्छे Leaders की ज्वाइनिंग आएगी। Then comes की हेल्प को भूलना नहीं है। आप जब भी, भले आज आप नए ज्वाइन किए हों चाहे पुराने हों, आप किसी भी लीडर से, जब लीडर टाइप पर्सन से बातचीत कर रहे हो तो हमेशा जो आपके एल ओ एस में, आपके अपलाइन सपोर्ट चार्ट में जिन लोगों की मदद अवेलेबल है, आपकी कंपनी में जिन लोगों की मदद अवेलेबल है, उनकी मदद लेना कभी नहीं भूलना है। तुरंत अपने ग्रोइंग अपलाइन को कॉल करना है, फिर उसकी मदद से उसके साथ और ऊपर वाले को टच करना है और फिर और ऊपर वाले को टच करना है। कोई लीडर टाइप पर्सन एक बार दिख जाए फिर उसके बाद उसकी ना हरगिज लेनी नहीं है। फिर आपको लगातार आउट ऑफ the way जाकर के फॉलो अप करते हुए उनको और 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 bigger and bigger and bigger event में लाते हुए या बिगर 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 एक्सपोजर देते हुए या उनसे बड़े से बड़े लीडर से उनकी उन, उन कॉन्फ्रेंस कॉल कराते हुए कुछ भी करना पड़े, go that extra mile so that you can sign them up. And then finally comes, आप जिस चीज़ पर फोकस करोगे you will get that, you will get what you will focus upon. So leader बनने पे फोकस कीजिए, लीडर बनाने पे फोकस कीजिए। और ये जो छोटी छोटी टिप्स मैंने सिखाई हैं, इन टिप्स को अगर नज़र में रखेंगे, Leaders के लिए जो मैंने आपको लेंसेज स्पेशल दिए हैं कि आप वो अपने सेंसर्स ऑन कीजिए और फिर देखिए अपने प्रोस्पेक्ट्स में से छटनी कीजिए, और जिसकी छटनी हो जाए कि जो जैसा लीडर जैसा लग जाए, then go extra mile to sign them up. It will be easier for you to sign leaders for every time. Fantastic friends, यही छोटी छोटी सी बातें हैं जो आपको हम सिखाना चाहते हैं, यही हमने करी हैं। बिलीव मी, कभी कभी ऐसा लगता है कुछ भी तो खास नहीं किया, यही छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो हमने करी हैं पर लगातार करी हैं और आज इतनी बड़ी सक्सेस स्टोरी बन करके आपके सामने खड़े हैं। और यही छोटी छोटी सी बातें पर लगातार पैशनेटली लविंगली आपको करनी है और सफलता पानी है, सफलता पाके दिखाना है। इतना तो समझ लो मेरा कर्ज है आप पे। क्यों? क्योंकि आप पे हम विश्वास करते हैं, क्योंकि हमें पता है आप कर सकते हैं। आपसे ज़्यादा जब आपके लिए बड़ा हम सोचते हैं ना, तो फिर जो आपके लिए आपसे बड़ा सोचे ना, उसी के लिए कर लो। So be a leader, sign up leaders and be great success of network marketing. All the very best. अगर हमारे सेशंस आपको पसंद आ रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ बने रहिए। All the very best.